हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपीटीईटी CTET से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, CTET का एग्ज़ाम 9 दिसंबर को होने वाला है। तो अब आप लोगों के एग्ज़ाम में सिर्फ और सिर्फ 11 दिन का समय बचा हुआ है, क्योंकि 12वें दिन आप लोगों का एग्ज़ाम संपन्न हो जाएगा। तो 11 दिन बचे हैं, तो अब आप लोगों को क्या करना क्या है, आप लोग काफ़ी दुविधा में पड़े हुए हैं, सोच रहे होंगे कि अब आप लोग 11 दिन में क्या करें। तो सबसे पहला काम जो आप लोगों को करना है, वो जो आप लोग पढ़ चुके हैं उसका रिवीजन प्रारंभ कर दीजिए। जैसा कि यूपी टेट के एग्ज़ाम से पहले मैंने किया था, रिवीजन के लिए एक अलग से पार्ट लेकर आता था जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए रहते थे। तो उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए CTET में भी मैं आपके लिए रिवीजन के लिए अलग से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आऊँगा। इन क्वेश्चंस को आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और ये सभी क्वेश्चन जो आज मैं आपके लिए लाया हूँ ये शिक्षाशास्त्र से संबंधित हैं, यानी कि PEDAGOGY से संबंधित हैं। तो इन क्वेश्चंस को देख लीजिएगा। लगभग इस पार्ट में आपको 45 से 50 क्वेश्चन मिलेंगे और सभी को व्याख्या सहित हल किया जाएगा। दोस्तों मेन चीज़ CTET में क्या होती है कि आपका दिमाग काम करना चाहिए। आप लोग जब दिमाग से सोचेंगे, सोचकर उत्तर देंगे तो वो उत्तर सही हो जाएगा। पढ़ना इसमें आवश्यक नहीं है कि क्या आपने पढ़ा क्या नहीं पढ़ा, बस आपका दिमाग कितना चल रहा है, पेपर में आप लोग कितना क्वेश्चन को अधिक टाइम देकर पढ़ रहे हैं। मेन चीज़ होता है क्वेश्चन को आप लोग कैसे पढ़ रहे हैं। तो क्वेश्चन अगर आप लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो आसानी से आप लोग उसका उत्तर दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये कुछ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इन सभी क्वेश्चंस को जरूर देखिएगा और अंत तक देखकर वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि अंतिम समय में रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और दोस्तों ये सभी जो क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ये इस पार्ट में कराऊंगा, ये किसी भी सब्जेक्ट में पूछे जा सकते हैं। मैंने सभी सब्जेक्ट के मिलाकर ये क्वेश्चन रखे हुए हैं, तो ये मत सोचिएगा कि ये सिर्फ बाल विकास से संबंधित है या हिंदी से संबंधित हैं। ये किसी भी आपके सब्जेक्ट से, पांचों में से किसी भी सब्जेक्ट में आ सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में किस तरह की रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए? केवल कहानियों एवं कविताओं की, विदेशी साहित्य की रचनाओं को, ऐसी रचनाएं जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हों, जिनमें भाषा की अलग-अलग छटाएं हों, जो प्रत्यक्ष रूप से मूल्यों पर आधारित हों। तो दोस्तों देखिए, रचनाओं का जब नाम आएगा तो रचनाएं ऐसी होनी चाहिए, यानी कि जो चैप्टर होंगे वो किस प्रकार के रखे जाएं, तो वो ऐसे होने चाहिए जो कि बच्चों के परिवेश से जुड़े हुए हों। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसमें कि भाषा के अलग-अलग छटाएं व्यक्त हों। तो दोस्तों इसका भी आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। देख लीजिए, बच्चों के परिवेश से जुड़ी हुई रचनाओं को देंगे जिससे कि बच्चों की उसमें अलग-अलग छटाएं व्यक्त हों और अच्छे से वो लोग समझ सकें। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? भाषा की विभिन्न छटाएं, अभ्यास के लिए वैविध्य, या फिर पाठों की संख्या, या फिर विषय वस्तु में वैविध्य। तो दोस्तों ये भी आप लोग जब क्वेश्चन को पढ़ेंगे और समझेंगे, अगर आपको उसका अर्थ समझ में आ गया तो आप लोग आसानी से उसका उत्तर दे सकते हैं। अब इसमें लिखा हुआ कि भाषा की पाठ्यपुस्तक का निर्माण करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण क्या है, यानी कि तीन पॉइंट महत्वपूर्ण दिए गए, एक सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो पाठों की संख्या से तो हमें कोई मतलब है नहीं, यानी कि पाठों की संख्या कम हो या अधिक हो, मेन चीज़ जो हम लोगों को करनी है भाषा की विभिन्न छटाएँ हों, अभ्यास दिए हों और विषय वस्तु में वैविध्यता हो, यानी कि अलग अलग टॉपिक से रिलेटेड हो। तो इसका दोस्तों सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा जो कि सबसे कम महत्वपूर्ण है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आप सस्वर पाठन में अनिवार्यता किस साहित्यिक विधा का समर्थन करेंगे? एकांकी का, यात्रा वृत्तांत का, जीवनी का, या फिर आत्मकथा का। तो दोस्तों सस्वर वाचन के लिए इसको आप लोग याद कर लीजिए, रट लीजिए, ये क्वेश्चन निश्चित पूछा जाएगा और इसमें हमेशा आपको एकांकी ही उत्तर देना है। एकांकी जो होती है ये सस्वर वाचन के, सस्वर पाठन के अंतर्गत आती है। इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। प्राथमिक स्तर पर आप किस तरह का बाल साहित्य उचित समझते हैं? केवल कहानियों का, ऐसे साहित्य जो प्रसिद्ध साहित्यकारों द्वारा लिखा गया हो, ऐसा साहित्य जिसमें शब्दों और घटनाओं का दोहराव हो, केवल कविताएँ। तो दोस्तों प्राथमिक स्तर पर बाल साहित्य जो होगा वो किस प्रकार का होना चाहिए जो सबसे उचित होगा? तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ऐसा साहित्य जिसमें शब्दों और घटनाओं का दोहराव हो, जिससे कि बालक जो होंगे वो बार बार उन शब्दों को पढ़ेंगे, याद करेंगे, घटनाओं को समझेंगे, तो उनके चरित्र पर उसका प्रभाव पड़ेगा, उन चीज़ों को वो लोग याद कर पाएंगे। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आप देखिए केवल वाला अगर आपको ऑप्शन मिल जाए तो आंख बंद करके उसे हमेशा आप लोग को गलत कर देना, उसे कभी भी सिलेक्ट नहीं करना। ये कुछ पॉइंट होते हैं, इनको अगर आप लोग याद रखेंगे तो आप लोग कभी भी गलत नहीं करेंगे। देखिए एक याद करना हमेशा गलत होता है, रटना गलत होता है, पीटना, दंड देना ये भी गलत होता है। केवल अगर लगा हुआ आ गया तो केवल वाला पॉइंट भी आपको कभी सिलेक्ट नहीं करना है। अब अगला क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक अनावश्यक है, एकमात्र संसाधन है, साध्य है या फिर साधन है। तो पाठ्य पुस्तक क्या होती है दोस्तों? पाठ्य पुस्तक हमेशा साधन की तरह प्रयोग की जाती है, तो ये साधन है। अब देखिए इसमें एकमात्र लग गया, एकमात्र भी अगर लग गया तो वो केवल की जगह पर ही यूज हो रहा है, तो ये भी गलत हो जाएगा हमेशा। ये कुछ पॉइंट आप लोग जरूर नोट करते रहिए, चाहे मैंने जो भी पॉइंट बताए भी, केवल, एकमात्र, याद रखना, दंड देना, रटना, ये कभी भी आपको सिलेक्ट नहीं करना। इसके अलावा मूल्यांकन करना, रिकॉर्ड बनाना या उनको परीक्षा देना, ये भी पॉइंट कभी सिलेक्ट नहीं करने हैं आपको। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य होता है? चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं, चित्रों से पाठ्यपुस्तक आकर्षक बनती है, चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, पाठ्यपुस्तक में चित्र देने का प्रचलन है। तो चित्रों से का क्या उद्देश्य होता है, चित्र किस लिए होते हैं? तो दोस्तों इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन दिया गया, चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने की सहायता देते हैं। अमूर्त संकल्प संकल्पनाएं यानी कि ऐसी कॉन्सेप्ट जो हमारे सामने नहीं है, तो चित्र के सामने से हम उसको प्रस्तुत करके समझानेंगे तो वो चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कहानी सुनने से बच्चों की कल्पना शक्ति व चिंतन शक्ति का विकास होता है, बच्चे प्रसन्न होते हैं, बच्चे कक्षा में एकाग्रचित्त होकर शांत बैठते हैं या फिर बच्चे अनुशासित होते हैं। तो दोस्तों इसमें आपसे उद्देश्य पूछा गया कि कहानी सुनने का उद्देश्य क्या होता है। देखिए तीनों पॉइंट सही लग रहे होंगे लेकिन तीनों पॉइंट गलत हैं, कोई इसका उद्देश्य नहीं होता। कहानी सुनने का जो मेन उद्देश्य होता है उससे बच्चे की कल्पना शक्ति का विकास होता है, इमेजिनेशन पावर बढ़ती है, साथ ही साथ जो चिंतन शक्ति होती है इसका भी विकास होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पाठ्य पुस्तकों की उपयोगिता है? ज्ञान प्राप्ति के लिए पुस्तकें सर्वसुलभ एवं मितव्ययी साधन है, पुस्तकें अर्जित ज्ञान का स्थायीकरण है, छात्र व शिक्षक दोनों ही पुस्तकों के माध्यम से पाठ्यक्रम का ज्ञान रहता है या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों भाषा शिक्षण के संदर्भ में निम्न में से कौन सी पाठ्यपुस्तकों की उपयोगिता है? तो उपयोगिता क्या होगी दोस्तों? देखिए सबसे पहला दिया गया सर्वसुलभ और मितव्ययी साधन है, बिल्कुल सही है। दूसरा है अर्जित ज्ञान का स्थायीकरण है, ये भी सही दिया गया है। तीसरा दिया गया है कि दोनों के मध्य में ज्ञान का जो पाठ्यक्रम का ज्ञान रखता है, ये भी सही दिया गया। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, ये आपको सही करना है। अब अगला क्वेश्चन है, एक आपको कथन दे दिया गया है कि खाली स्थान ने कहा है कविता के मूल में जीवन की आलोचना है। तो ये कथन किसका है? प्रेमचंद का, शेक्सपियर का, अर्नोल्ड का या फिर पावलक का? तो दोस्तों ये कथन है अर्नोल्ड का, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। याद कर लीजिए, देखते रहिए और एक एक क्वेश्चन को समझते जरूर रहिए। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पाठ्य पुस्तकों की उपयोगिता है? तो पाठ्य पुस्तकें शिक्षक का मार्गदर्शन करती हैं, पुस्तकें ज्ञान प्राप्ति का सशक्त साधन है, पुस्तकों के सहारे व्यक्ति बिना गुरु के भी अपना ज्ञानार्जन कर सकता है, पुस्तक मौलिक चिंतन की सशक्त पृष्ठभूमि है, तैयार करती है या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों पाठ्य पुस्तकों की उपयोगिता इसमें पूछी गई, तो ये इसका भी आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, क्योंकि पुस्तकों के माध्यम से आप लोग ये तीनों कार्य कर सकते हैं, तीनों ही चीज़ें उपयोगी होती हैं। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षण सहायक सामग्री का, का लाभ है, इससे पाठ अधिक रोचक, सरल व मनोरंजक बन जाता है। इसके प्रयोग से बालकों में पाठ के प्रति रुचि का विकास होता है। इसके प्रयोग से शिक्षण में कुशलता आती है या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका भी आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, क्योंकि शिक्षण में जो सहायक सामग्री प्रयुक्त होती है वो इन तीनों चीज़ों के कार्य में लाई जाती है, तीनों चीज़ें बिल्कुल सही हो जाएंगी। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये कुछ पर्यावरण अध्ययन से संबंधित PEDAGOGY के क्वेश्चन हैं, इनको भी देख लीजिए और एक एक क्वेश्चन को समझते रहिए। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाना, टिकट में प्रयुक्त विभिन्न संक्षिप्ताक्षरों का ज्ञान उपलब्ध कराता है, निष्कर्ष पर पहुंचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है, बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है या फिर बच्चों को रेल के किराए के बारे में बताता है। तो दोस्तों इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? रेल टिकट का मेन उद्देश्य क्या होता है? इस नमूना जब रेल टिकट का दिखाया जाएगा इसका मेन उद्देश्य क्या होता है? ताकि बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने के अवसर मिले, यानी कि वो वास्तविक जानकारी के इसका एक नमूना देखकर उसे समझ सके। इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पर्यावरण शिक्षण से संबंधित अवधारणाएं बहुतायत में खाली स्थान इन पाठ्यपुस्तकों में पाई जाती हैं। जीव विज्ञान एवं रसायन विज्ञान, भौतिकी एवं भूगोल, अर्थशास्त्र एवं सामाजिक शास्त्र या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों पर्यावरण शिक्षण की जो अवधारणाएं होती हैं वो किसमें पाई जाती हैं? पर्यावरण अध्ययन जो आपका चैप्टर है ये इसका क्षेत्र बहुत ही विस्तृत है, ये सिर्फ आपका एक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। इसके अंतर्गत विज्ञान आ जाता है, भूगोल आ जाता है, सामाजिक विज्ञान आ जाता है, सामाजिक अध्ययन आ जाता है और सामाजिक अध्ययन भी बड़ा टॉपिक है। इसके अंतर्गत आपके अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, नागरिक शास्त्र सब कुछ आ जाते हैं। तो दोस्तों इसका आपका देखिए पहला भी सही दिया गया, दूसरा भी और तीसरा भी। तो दोस्तों यानी कि इसका भी आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। इन सभी चीज़ों को आप लोग समझते जरूर रहिए, नहीं तो आप लोग सोच रहे हो कि उपरोक्त सभी ऑप्शन दिया गया तो समझने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन बिना अगर सोचे आप लोग आंसर देंगे तो निश्चित मान के चलिए आपका गलत हो जाएगा। और इसके साथ ही साथ दोस्तों कुछ लोग कमेंट बॉक्स में कह रहे थे कि बहुत जल्दी जल्दी पढ़ा रहे हैं और ऑप्शन बताने का टाइम नहीं मिलता। तो दोस्तों ऑप्शन बताने का टाइम नहीं है, अब रिवीजन का टाइम है, जल्दी जल्दी देखते रहिए कि क्वेश्चन को कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का प्रयास करिए। अब अगला क्वेश्चन है, निम्न कक्षाओं में सामाजिक अध्ययन को क्या नाम दिया गया है? सामाजिक विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, पर्यावरण अध्ययन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सामाजिक अध्ययन को क्या नाम दिया गया है? तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्ड नंबर ऑप्शन पर्यावरण अध्ययन नाम दिया गया। अभी मैंने ऊपर आपको बताया था सामाजिक अध्ययन निम्न कक्षाओं में, यानी कि जो प्राथमिक स्तर की कक्षाएं होती हैं उनके लिए कहा गया है, निम्न यानी कि कोई विशेष अर्थ के लिए नहीं लिया गया है। अगला है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक को छात्रों में निम्नलिखित में से किसके विकास पर जोर देना चाहिए? मूल्यों का विकास, चरित्र का विकास, सामाजिकता का विकास या फिर ये सभी। तो दोस्तों मेन चीज जो होती है मूल्यों का विकास भी आवश्यक है, चरित्र का विकास भी और सामाजिकता का विकास भी। तो इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ये सभी यानी कि उपरोक्त सभी वाला सही हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से क्या एक सामाजिक अध्ययन की विशेषता नहीं है? सामाजिक अध्ययन मानव जीवन को प्रधानता देता है, सामाजिक अध्ययन इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र तथा नागरिक शास्त्र का एक संघ है, सामाजिक अध्ययन ज्ञान के नवीन दृष्टिकोण पर बल नहीं देता है, सामाजिक अध्ययन व्यक्ति तथा समाज के बीच सामंजस्य स्थापित करता है। तो इसकी विशेषता नहीं है ये पूछा गया आपसे। तो जब आप लोग ऑप्शन पढ़ेंगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ गलत दी है। तो दोस्तों इसका थर्ड नंबर ऑप्शन देखिए लिखा है सामाजिक अध्ययन ज्ञान के नवीन दृष्टिकोण पर बल नहीं देता है, ये बिल्कुल गलत दिया गया है, ये इसकी विशेषताओं में से एक नहीं है, तो यही आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण शिक्षा का लक्ष्य है? बच्चों में वैज्ञानिक जानकारी का विस्तार करना, बच्चों को उनके परिवेश का महत्व समझाना, पर्यावरण संरक्षण के महत्व से बच्चों को अवगत कराना या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों पर्यावरण शिक्षण का जो लक्ष्य होता है ये तीनों ही बिल्कुल सही दिए गए हैं, तो आप लोग इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएंगे, उपरोक्त सभी, ये बिल्कुल सुटेबल और सही दिया गया है। तो समझते रहिए, आंसर देते रहिए। अब अगला क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की किस पत्रिका द्वारा पर्यावरण शिक्षा का प्रचार प्रसार किया गया है?
Nature, school science, science for school या फिर एजुकेशन इन इंडिया। तो दोस्तों इनमें से कौन सी पत्रिका है जिसका प्रयोग पर्यावरण शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए किया गया है और ये एन सी ई आर टी के द्वारा चलाई गई है? तो इसका नाम है school science. Second number option सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका सी बी एस ई यानी कि CTET के एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि उसी से रिलेटेड है। अब अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण शिक्षा का मुख्य जोर विद्यार्थियों को अपनी वास्तविक दुनिया जिसमें वे रहते हैं, जो खाली स्थान और है, से रूबरू कराना है। तो इसमें आपको दो खाली स्थान भरने और इनमें आपको उनकी वास्तविक दुनिया क्या है उसके बारे में पूछा गया। तो वास्तविक दुनिया क्या होती है? एक तो प्राकृतिक हो गई और दूसरी क्या राजनीतिक तो होगी नहीं, आर्थिक भी नहीं होगी और ना ही सामाजिक और आर्थिक होगी। देखिए मेन चीज़ प्राकृतिक होती है वो भी हो गई, दूसरी चीज़ होती है सामाजिक। तो इन दोनों का मिश्रण जो होता है वो होती है वास्तविक दुनिया। तो यानी कि आप लोग इसका थर्ड नंबर ऑप्शन सही कर देंगे, प्राकृतिक कॉमा सामाजिक। अब दोस्तों बढ़ते हैं आगे अन्य क्वेश्चंस पर। इन क्वेश्चंस को भी अच्छे से समझते रहिए कि क्वेश्चन को, और अगर आप लोगों को कोई डाउट हो, कोई चीज़ पूछनी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। ये आपके CTET के रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अब अगला क्वेश्चन है, उपचारात्मक शिक्षण की व्याख्या में शामिल है समूह अनुवर्ग शिक्षण, निरीक्षण अनुवर्ग शिक्षण, व्यक्तिगत अनुवर्ग शिक्षण या फिर ये सभी। तो दोस्तों जो उपचारात्मक शिक्षण होता है उसमें समूह अनुवर्ग भी होता है, निरीक्षण अनुवर्ग भी होता है और व्यक्तिगत अनुवर्ग भी होता है। ये तीनों इस शिक्षण के प्रकार होते हैं। तो यानी कि इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा ये सभी। इस क्वेश्चन में देखिए आप लोग के उपचारात्मक शिक्षण के अंतर्गत जो पॉइंट आते हैं वो तीनों पॉइंट आपके क्लियर हो गए। एक ग्रुप हो गया, एक जो आप निरीक्षण करेंगे वो हो गया, तीसरा हो गया जो व्यक्तिगत होता है, इंडिविजुअल होता है। अब अगला क्वेश्चन है, अधिगम संबंधी गलतियों और कमियों को दूर करने के लिए क्या आवश्यक है? उपलब्धि परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण, उपचारात्मक शिक्षण या फिर सूक्ष्म शिक्षण। तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो मैं आप लोगों का बहुत बार करा चुका हूँ और आप लोगों को पता होना चाहिए कि अधिगम संबंधी गलतियों और कमियों को दूर करने के लिए यानी कि तीसरी स्टेप पूछी गई है। तीसरी स्टेप में कौन सा परीक्षण किया जाता है? ये होता है उपचारात्मक परीक्षण। पहला होता है उपलब्धि, इसका दूसरा आता है निदानात्मक और तीसरा जो होता है वो होता है उपचारात्मक। उपलब्धि परीक्षण में डायरेक्ट जो आप पढ़ते हैं उसका परीक्षण किया जाता है। जब इसमें कोई गलती होती है तो ये गलती चेक की जाती है निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से और इसके बाद आता है उपचारात्मक परीक्षण जब इन कमियों को दूर किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन है, गणित का वह शैक्षिक उद्देश्य जिसे शिक्षक कक्षा में ही प्राप्त कर लेता है कहलाता है व्यवहारगत उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य या फिर प्राप्त उद्देश्य। तो दोस्तों शिक्षक कक्षा में ही जिस उद्देश्य को प्राप्त कर लेता है वो कौन सा उद्देश्य कहलाता है? तो ये प्राप्त उद्देश्य होता है। इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये दोस्तों मैथ के अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट है और इसके अलावा भी कुछ अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, समझते रहिए इनको। अब अगला क्वेश्चन है, यदि ज्यामितीय आकृतियों का अवबोधन हो जाता है तो छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन होगा। आकृतियों के वर्गीकरण करने का, वैसी आकृतियों को खींचने का, आकृतियों की प्रशंसा करने में, या फिर गणित परिषद पट्ट ज्यामितीय आकृतियों का प्रदर्शन करने का। तो दोस्तों क्या इसका सही हो जाएगा? जब इन ज्यामितीय आकृतियों का अवबोधन हो जाता है तो वो आकृतियों का वर्गीकरण कर पाएगा, सीधी सी बात है। और तीनों तो गलत दी गए, फर्स्ट नंबर बिल्कुल सही है। अवबोधन का मतलब होता है नॉलेज प्राप्त कर लेगा, यानी कि जब वो ज्यामितीय आकृतियों की नॉलेज उसे हो जाएगी तो वो आकृतियों में परिवर्तन यानी कि वर्गीकरण कर लेगा, समझ लेगा कि कौन सी आकृति किससे संबंधित है। अब अगला क्वेश्चन है, यदि आपकी की कक्षा में कोई छात्र गणित विषय में कई बार अनुत्तीर्ण होता है तो छात्र गणित के किस क्षेत्र में कमजोर पाया जाता है, यह जानने के लिए आप क्या करेंगे? लिखित मौखिक कार्य, निदानात्मक कार्य या फिर उपचारात्मक कार्य। तो दोस्तों अभी ऊपर मैंने आपको क्या बताया था कि कई बार अनुत्तीर्ण हो रहा है जब वो, तो तो हम लोगों को सबसे पहले ये पता लगाना पड़ेगा कि उसका कारण क्या है। तो इसके लिए कौन सा निदानात्मक परीक्षण कराया जाता है, तो इसका C number option, third number option सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, निदानात्मक परीक्षणों से ज्ञात किया जा सकता है छात्रों के लिए कठिनाई के क्षेत्र और उनके द्वारा की जाने वाली विशेष प्रकार की त्रुटियां, छात्रों की गणितीय पृष्ठभूमि का अभाव, छात्रों की गणित के प्रति रुचि, छात्रों के लिए गणित का कठिन होना। तो निदानात्मक परीक्षण से क्या ज्ञात करते हैं? ऊपर देखिए फिर से वही क्वेश्चन पूछ दिया गया है, बस थोड़ा घुमा दिया गया है क्वेश्चन। तो हम लोग निदानात्मक परीक्षण से क्या ज्ञात करते हैं? छात्रों के लिए कठिनाई के क्षेत्र और उनके द्वारा की जाने वाली विशेष प्रकार की त्रुटियां, यही तो पता करते हैं हम लोग। तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। कमजोर तथा पिछड़े छात्रों के लिए उपचारात्मक शिक्षण का उपयोग किया जाता है निदानात्मक मूल्यांकन के बाद, उपलब्धि परीक्षण के बाद, निदानात्मक परीक्षण के पहले या फिर उपलब्धि परीक्षण के पहले। तो कमजोर और पिछड़े छात्रों के लिए उपचारात्मक शिक्षण का उपयोग कब किया जाता है? दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपको अभी ऊपर बता चुका हूँ, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना। देखें आप लोगों ने ऊपर पढ़ा और कितना आपको समझ में आया, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे दें। मैं आपको दो तीन बार ऊपर के सभी क्वेश्चंस में एक एक करके ये चीज़ मैंने बार बार डिस्कस की है, तो ज़रूर बताएं कि उपचारात्मक शिक्षण का उपयोग कब करेंगे, किसके बाद करेंगे। चार पॉइंट आपको एक जैसे दिए गए हैं, बस आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करके सही को चुनना है। अब अगला क्वेश्चन है, छात्र विद्यालय में रहकर जो कुछ सीखता है उसकी जाँच हेतु जो परीक्षाएं आयोजित की जाती हैं वे कहलाती हैं उपलब्धि परीक्षण, निष्पत्ति परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण या फिर एक व दो दोनों। तो दोस्तों जो क्लास में रहकर सीखता है छात्र, विद्यालय में सीखता है, तो उसके परीक्षण के लिए क्या कराया जाता है? देखिए उपलब्धि परीक्षण कराया जाता है और निष्पत्ति परीक्षण दोनों कराए जाते हैं। तो इसका आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, एक व दो दोनों। निदानात्मक परीक्षण तो इसके बाद में होता है, तो पहला दूसरा सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपको निश्चित इस प्रकार का मिलता है, हर बार आता है एग्जाम में। क्या है, यदि कक्षा चार का एक छात्र किसी प्रश्न को हल करते समय गणना संबंधी त्रुटियां करता है, जैसे बारह प्लस पाँच बराबर सोलह, तो इस प्रकार की त्रुटियों के उपचार हेतु संशोधन के लिए आवश्यक है। प्रश्नों का मौखिक रूप से हल करवाएं, छात्र को अधिक से अधिक गृहकार्य प्रदान करें, त्रुटियों पर आधारित प्रश्नों को उससे श्याम पट पर हल करवाएं या फिर छात्र को गणना संबंधी उपकरणों का उपयोग करने की सलाह दें। तो दोस्तों क्या उससे कराएंगे जब वो इस प्रकार की गणती यानी कि गणना संबंधी त्रुटियां करता है, तो इसके लिए आपको क्या करना सबसे आवश्यक रहेगा। तो दोस्तों थर्ड नंबर ऑप्शन है त्रुटियों पर आधारित प्रश्नों को उससे श्याम पट पर हल करवाएं, यही सबसे सही रहेगा क्योंकि जब श्याम पट पर हल करवाएंगे तो उसकी गलतियों का सुधार होगा और वो उन चीज़ों को समझ पाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, मंदबुद्धि छात्रों के स्तर में सुधार हेतु उपयोगी परीक्षा है। मंदबुद्धि परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण, सृजनात्मक परीक्षण या फिर विश्लेषणात्मक परीक्षण। तो दोस्तों मंदबुद्धि छात्रों को सुधार के लिए क्या करेंगे हम लोग, निदानात्मक परीक्षण करेंगे ताकि उनकी त्रुटियों का पता लगे कि किस प्रकार की त्रुटियां वो लोग कर रहे हैं। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या उपचारात्मक शिक्षण का सिद्धांत है? अध्यापक व छात्र में निकट संबंध, कार्य अनुभव, अध्यापक का व्यापक दृष्टिकोण या उपरोक्त सभी। दोस्तों सभी क्वेश्चन बहुत ही उच्च कोटि के, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन को छोड़िएगा मत, समझ जरूर लीजिएगा। अब तो इसका आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। उपचारात्मक परीक्षण के सिद्धांत के अंतर्गत ये तीनों आते हैं, अध्यापक व छात्र में निकट संबंध, कार्य अनुभव और अध्यापक का व्यापक दृष्टिकोण। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उपचारात्मक शिक्षण आवश्यक है मंदबुद्धि बच्चों के लिए, पिछड़े बच्चों के लिए, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए या फिर इन सभी के लिए। तो उपचारात्मक परीक्षण जो कराया जाता है तो ये दोस्तों गलतियों को पहचानने के लिए कराया जाता है। तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ मंदबुद्धि वाला गलती करें या प्रतिभाशाली गलती करें या पिछड़े गलती करें, गलती तो कोई भी कर सकते हैं, तो उसके सुधार के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो इसका आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, कोई एक विशेष वर्ग के लिए नहीं करते हैं। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अधिगम संबंधी कठिनाइयों और कमियों के स्वरूप का निर्धारण करना कहलाता है। उपचार, निदान, त्रुटि या फिर विचार। तो अधिगम संबंधी कठिनाइयों और कमियों का जो स्वरूप का निर्धारण किया जाता है इसको कहा जाता है निदान। इसका आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों उपचारात्मक और निदानात्मक से लगभग आपके प्रत्येक पार्ट को मिलाकर चार क्वेश्चन निश्चित मिलेंगे और मैंने सभी प्रकार के क्वेश्चन आपके इसी पार्ट में करवा दिए हैं। अब अगला क्वेश्चन है, निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया में सुधार लाना, पिछड़े बालकों की पहचान करना, छात्रों को कमियों के आधार पर उनको शैक्षिक निर्देशन देना या फिर उपरोक्त सभी। निदानात्मक परीक्षण का मेन उद्देश्य जो होता है वो तीनों पॉइंट होते हैं कि अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया में सुधार आता है, इससे पिछड़े बालकों की पहचान होती है और कमियों के आधार पर उनका शैक्षिक निर्देशन किया जाता है। तो इसका आपको लोग फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये कुछ अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बचे, इनको और देख लेते हैं। बस आपके इस पार्ट में इतना ही, फिर आगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में एक बार फिर से यदि आप लोग चाहेंगे तो अन्य क्वेश्चंस को लेकर आएंगे। तो अब ये क्या क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी विद्यार्थियों के आलोचनात्मक चिंतन को विकसित नहीं करेगा? मुक्त उत्तर वाले प्रश्न, अन्वेषणात्मक प्रश्न, अभिसारी प्रश्न या फिर बंद उत्तर वाले प्रश्न। तो दोस्तों इसमें पूछा गया कि कौन उनके आलोचनात्मक यानी कि तार्किक चिंतन को विकसित नहीं करेगा। देखिए मुक्त उत्तर वाले प्रश्न जो होते हैं इनके कई उत्तर निकल सकते हैं, यानी कि इनमें वो विस्तृत रूप से सोच सकता है। अन्वेषण का मतलब ही होता है खोज करना, यानी कि ये भी सही है, और अभिसारी में भी वो इतना तो कर ही सकता है। लेकिन बंद उत्तर वाले प्रश्न जो होते हैं इनमें डायरेक्ट एक ही उत्तर होता है और इनमें उसकी तार्किक क्षमता का विकास नहीं होगा। तो आप लोग फोर्थ नंबर ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न विद्यार्थियों के आलोचनात्मक चिंतन कौशल को विकसित करने में मदद करेगा? महिलाओं के ज्ञान कार्य पर दोगुना बोझ पर टिप्पणी कीजिए। प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए सरकार द्वारा किए जाने वाले दो उपायों को लिखिए। भारतीय स्वास्थ्य और भारतीय शिक्षा में सरकार की क्या भूमिका है? सभी संक्रामक रोग जल जनित होते हैं, सत्य अथवा असत्य क्या है ये बताइए। तो दोस्तों इसमें आपसे ये पूछा गया कौन सा तार्किक कौशल को विकसित करने में मदद करेगा। तो दोस्तों इसका आपका फर्स्ट ऑप्शन सही होगा कि महिलाओं के कार्य पर दोगुना बोझ, इस पर टिप्पणी करिए। तो जब इस पर वो करेगा तो वो अपने तार्किक चिंतन यानी कि चिंतन कौशल का सोच कर लिखेगा, रटा रटाए नहीं लिख सकता कुछ। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कक्षा में लैंगिक भूमिका के बारे में चर्चा करते हुए आप किस बात पर बल देंगे? चूंकि लड़के आगे जाकर अपने परिवार के लिए धन अर्जन करेंगे, अतः विद्यालय जाना जरूरी है। समाज में व्याप्त लैंगिक रूढ़िबद्धता को सार्थक रूप में संबोधित करने की आवश्यकता है। घरेलू कामों को उत्पादक कार्य के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। स्त्री और पुरुष के लिए भिन्न व्यवसाय हैं। तो दोस्तों ये आपका एक क्वेश्चन लैंगिक पूर्वाग्रह पर निश्चित पूछा जाता है और हर बार आता है। तो इसमें आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा लैंगिक भूमिका के लिए किस बात पर बल देंगे, कौन सा सही रहेगा। तो इसका देखिए सेकंड नंबर ऑप्शन दिया गया है कि समाज में व्याप्त लैंगिक रूढ़िबद्धता को सार्थक रूप में संबोधित करने की आवश्यकता है। यानी कि समाज में व्याप्त जो लैंगिक रूढ़िबद्धता व्याप्त है, लड़के लड़की के बीच में जो भेदभाव व्याप्त है, उसके रूप में उसके लिए सार्थक रूप में बात होनी चाहिए और उसे संबोधित करने की आवश्यकता। बाकी तीनों पॉइंट जो दिए गए हैं वो गलत हैं। अब अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या छात्रों में आलोचनात्मक चिंतन को विकसित नहीं करेगा? शिक्षक बार बार छात्रों से पाठ्यपुस्तक के विषय में प्रश्न पूछे, छात्रों को कोई समस्या दी जाए जिसे वह स्वयं हल करें, छात्रों को नवीन कार्य करने से रोका जाए, छात्रों को अभिव्यक्ति की के अवसर दिए जाएं। तो दोस्तों आलोचनात्मक चिंतन का विकास किससे नहीं होगा? तो दोस्तों तार्किक चिंतन का विकास किससे नहीं होगा? थर्ड नंबर ऑप्शन देखिए दिया गया कि नवीन कार्य करने से रोका जाए। जब उन्हें किसी कार्य, किसी भी नवीन या पुराना कैसा भी कार्य हो, जब उनको रोक दिया जाता है तो वहीं पर उनका विकास थम जाता है, रुक जाता है। तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि कुछ लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप लोग मेरे पिछले पार्ट्स को देख सकते हैं और अपना रिवीजन कर सकते हैं। जो क्वेश्चन यूपी टेट के लिए इंपॉर्टेंट थे उन क्वेश्चंस को भी कुछ पार्ट में देख सकते हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन भी CTET में अलग-अलग पार्ट में थोड़े बहुत पूछ दिए जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस और जो मैंने क्वेश्चन पूछा उसका आंसर भी ज़रूर दे दें अधिक से अधिक संख्या में। तो अब अगला क्वेश्चन है, आप कक्षा सात के विद्यार्थियों में आलोचनात्मक चिंतन का विकास करना चाहते हैं।
इसके लिए आप निम्न में से किस विकल्प को चुनेंगे? तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पढ़ लीजिए और जल्दी से आंसर दे दीजिए। तो दोस्तों इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी दिया गया तो यानी कि तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसे देख लें। इसके बाद दोस्तों आज के इस पार्ट में इतने ही, लगभग आपके 47 क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए इस पार्ट में। इन सभी को देख लीजिए, समझ लीजिए कि क्वेश्चन को और बताइए कैसे आपको क्वेश्चन लगे, ताकि मैं आगे भी इसके पार्ट अन्य पार्ट्स ला सकूं और आपका अच्छे से रिवीजन करवा सकूं। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो अब अंतिम क्वेश्चन है, आयु बढ़ने के साथ साथ छात्रों के आलोचनात्मक चिंतन में खाली स्थान की प्रधानता बढ़ जाती है, तर्क की, विचार की, मौन की या फिर सक्रिय। तो दोस्तों जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ती है उसमें आलोचनात्मक चिंतन की तर्क की प्रधानता बढ़ जाती है, यानी कि तार्किक क्षमता बढ़ने लगती है। तो इसका आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। और आज के पार्ट में इतने ही क्वेश्चन। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें, शेयर जरूर करते रहें। थैंक यू दोस्तों।